नमस्कार दोस्तों, मैं कमलेश शाक्य paper hacker YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम BA 1st year में देखने वाले हैं Psychology में MCQ, बहुविकल्पीय प्रश्न। ठीक है, आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट ये जो प्रश्न होते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और ये जो नंबर होते हैं आपके बहुत ठोस नंबर होते हैं। ठीक है, तो ये जो MCQ हम देखने वाले हैं तो ये बुद्धि से रिलेटेड देखने वाले हैं, जो भी है बुद्धि वाली यूनिट से देखने वाले हैं। ठीक है, क्या है? बुद्धि से। ठीक है, तो क्वेश्चन है, बुद्धि एक संबंधात्मक चिंतन है, यह कथन किसका है? यानी बुद्धि क्या है? एक संबंधात्मक चिंतन है, ये बात किसने बोली है? सिरिल वर्ड ने बोली है, स्पीयरमैन ने बोली है, एडवर्ड ने बोली है, टर्मन ने बोली है। तो ये बात आपकी बोली है सिरिल वर्ड ने। ठीक है, आपका आ सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बुद्धि कार्य करने की एक विधि है, यह परिभाषा किसकी है? बुद्धि जो है कार्य करने की एक विधि है, यह परिभाषा किसकी है? तो ये परिभाषा है आपका वुडवर्थ, बा आपका राइट उत्तर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, बुद्धि के ये तीन मापदंड, यानी बुद्धि के कौन से तीन मापदंड? निर्णय करना, समझना तथा तर्क करना, किसने बताए हैं? ये जो तीन मापदंड हैं ये किसने बताए हैं बुद्धि के, बताइएगा। तो आपके बुद्धि के जो तीन मापदंड हैं वो बताए हैं सिरिल वर्ड ने। ठीक है, आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बुद्धि के एक खंड सिद्धांत के जनक हैं। जो बुद्धि का एक खंड सिद्धांत दिया है वो किसने दिया है? बुद्धि का एक खंड सिद्धांत किसने दिया है? Spearman, Binet, Terman, Garrett, Cole. जो एक खंड सिद्धांत दिया है वो दिया है आपके बिने, टर्मन। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, बुद्धि के दो खंड सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? ठीक है, बुद्धि के दो खंड सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? या बुद्धि का द्वितत्व सिद्धांत किसने दिया? एक तत्व किसने दिया था? एक तत्व दिया था आपके बिने, टर्मन ने। ठीक है, और जो द्वितत्व सिद्धांत दिया है आपका वो दिया है बुद्धि, बुद्धि के दो खंड से, यानी दो तत्व जो सिद्धांत दिया है वो आपका दिया है स्पीयरमैन ने दिया है, ठीक है। एक तत्व किसने दिया? बिने ने, और दूसरा जो दिया है स्पीयरमैन ने दिया है, ठीक है। तो आपका दा सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, बुद्धि के मात्रा सिद्धांत के प्रतिपादक हैं। जो बुद्धि का मात्रा सिद्धांत दिया है वो किसने दिया है? वो दिया आपके थॉर्नडाइक महोदय ने, ठीक है। बुद्धि का बहुतत्व सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया है? ये जो सिद्धांत पूछ रहे हैं एक तत्व दो तत्व, ये क्वेश्चन में आना ही आना है, आपको सिद्धांत रट लेना है कि कौन सा सिद्धांत किसने दिया है, ठीक है। तो ये बुद्धि का बहुतत्व सिद्धांत या बुद्धि का बहुकारक सिद्धांत एक ही बात है, बहुतत्व या बहुकारक सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया है, ठीक है। तो आपको बताना है, जल्दी बताइएगा। तो ये आपका बहुकारक सिद्धांत जो दिया है आपका थर्स्टन ने दिया है, ठीक है। दा आपका सही उत्तर हो जाएगा। अब आते हैं बुद्धि परीक्षण के जनक हैं। बुद्धि परीक्षण के जनक कौन है? यानी कि जिसने पहले, पहला सिद्धांत दिया है, जिसने पहले सिद्ध किया है बुद्धि को, उनको क्या है, बुद्धि का जनक माना जाएगा। तो कौन है? तो पहला सिद्धांत किसने दिया है? तो दिया है बिने, ठीक है, बिने ने दिया, इसलिए इनको जनक भी कहा जाएगा। आपका आ सही उत्तर हो जाएगा। अब आपको बताना यह क्वेश्चन नंबर नौ है, बुद्धि परीक्षण कितने प्रकार के होते हैं? तो आपको बताना है बुद्धि परीक्षण कितने प्रकार के होते हैं। तो बुद्धि परीक्षण होते हैं दो प्रकार के, ठीक है, एक शाब्दिक और अशाब्दिक, ठीक है। कौन कौन से होते हैं? शाब्दिक परीक्षण और अशाब्दिक परीक्षण, ठीक है, याद रखना है आपको। स्टैनफोर्ड बिने स्केल किसके मापन में प्रयोग किया जाता है? जो स्टैनफोर्ड बिने ने स्केल दिया है वो किसके मापन में किया जाता है? व्यक्तित्व, बुद्धि, अभिवृत्ति, चरित्र। स्टैनफोर्ड बिने किससे संबंधित है? बुद्धि से। इन्होंने बुद्धि का प्रथम सिद्धांत दिया, इसलिए क्या हो जाएगा आपका उत्तर? बा हो जाएगा, ठीक है। इस स्केल का प्रयोग बुद्धि के मापन में किया जाता है, ठीक है।
अगला आपका क्वेश्चन है, आर्मी अल्फा भाषाई परीक्षण का प्रयोग किसके मापन के लिए किया जाता है? जो आर्मी अल्फा बीटा गामा परीक्षण हुए थे बुद्धि पे, तो आर्मी अल्फा भाषाई जो परीक्षण है वो किसके मापन के लिए प्रयोग किया जाता है? रुचि, आयु, बुद्धि, अभिव्यक्ति। ठीक है, तो आर्मी अल्फा बीटा गामा जो परीक्षण हुए थे बुद्धि पे हुए थे। ठीक है, तो आपको क्या हो जाएगा? सा उत्तर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, बुद्धि लब्धि की धारणा किसने दी थी? जो बुद्धि लब्धि की धारणा दी थी वो किसने दी? बुद्धि लब्धि की धारणा दी है टर्मन ने। ठीक है, आपका सही उत्तर हो जाएगा। बुद्धि लब्धि ज्ञात करने के लिए सूत्र क्या है? ठीक है, बुद्धि लब्धि ज्ञात करने के लिए सूत्र क्या है? बुद्धि मापन के लिए निम्न में से कौन सा सूत्र सही है? यानी कि एक ही बात है, बुद्धि लब्धि ज्ञात करने के लिए सूत्र या बुद्धि मापन के लिए कौन सा सूत्र। ठीक है, तो बुद्धि मापन के लिए होता है मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु में दिया हुआ है। बुद्धि मापन के लिए निम्न में से कौन सा सूत्र। ठीक है, तो इसमें शायद गलत दे रखा है, इसमें ये होना चाहिए मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु। ठीक है, इंटू हंड्रेड होगा, शारीरिक नहीं होगा। ठीक है, वास्तविक आयु आपका ये सही हो जाएगा, ध्यान रखना है आपको। ठीक है, अगला जो क्वेश्चन है, मानसिक आयु का विचार किस मनोवैज्ञानिक ने प्रस्तुत किया? जो मानस मानसिक आयु का विचार है वो किस मनोवैज्ञानिक ने प्रस्तुत किया? ठीक है, वो आपके विनय महोदय ने प्रस्तुत किया। द आपका सही उत्तर हो जाएगा। मानसिक आयु के द्वारा क्या मापा जाता है? व्यक्तित्व, उपलब्धि, बुद्धि, अभिव्यक्ति। अभी आपने ऊपर पढ़ रखा है, तो क्या किया जाता है? मापा जाता है। क्या मापा जाता है? बुद्धि को मापा जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, एक सामान्य बालक की बुद्धि लब्धि होती है। जो एक सामान्य बालक होता है उसकी बुद्धि लब्धि कितनी होती है? एक सामान्य बालक की होती है बुद्धि लब्धि 90 से 110 होती है। ठीक है, आपका सा यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। भारतवर्ष में सबसे पहला बुद्धि परीक्षण किसने बनाया था? यानी भारत में सबसे पहला बुद्धि परीक्षण किसने बनाया था या किसने प्रतिपादित किया था? Sohanlal, doctor D S Bhatia, C H Rice, doctor Jalota. तो आप ये प्रस्तुत किया था आपके सी एच राइस ने किया था। ठीक है, सा आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आर्मी अल्फा परीक्षण संबंधित है। जो आर्मी अल्फा परीक्षण है वो किससे संबंधित है? आर्मी अल्फा परीक्षण है बुद्धि से, बुद्धि परीक्षण से संबंधित है। ठीक है, आर्मी अल्फा, बीटा, गामा ये सभी किससे हैं? बुद्धि से संबंधित हैं। अगला जो पार्ट है हम लोगों का वो है व्यक्तित्व। अब हम आप अब हम लोग देखेंगे कि व्यक्तित्व के बारे में, ठीक है, उनके बारे में बहुविकल्पीय है। ठीक है, तो पर्सनालिटी यानी व्यक्तित्व शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई? तो पर्सनालिटी शब्द की उत्पत्ति परसोना शब्द से हुई। तो इसमें देखिए परसोना शब्द है, तो हाँ सा आपका सही उत्तर हो जाएगा। किससे हुई? परसोना शब्द से हुई। अगला जो क्वेश्चन है, किसने कहा कि व्यक्तित्व जन्मजात एवं अर्जित प्रवृत्ति का योग है? क्या व्यक्तित्व जो है जन्मजात एवं अर्जित प्रवृत्तियों का योग है, ये बात किसने बोली है, आपको बताना है। तो ये आपकी बोली है वैलेंटाइन महोदय ने। ठीक है, 14 फरवरी के नाम से याद रखिएगा, आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, व्यक्तित्व व्यक्ति की उन मनोशारीरिक अवस्थाओं का गतिशील संगठन है जो पर्यावरण के साथ व्यक्ति का अद्वितीय समायोजन स्थापित करता है। यह परिभाषा किसकी है? ये बात किसने बोली है, जल्दी बताइएगा। तो ये बात बोली है आलपोर्ट ने। ठीक है, अगला जो क्वेश्चन है, व्यक्तित्व गुणों का समन्वित रूप है, यह परिभाषा किसकी है? यानी व्यक्तित्व क्या है? हमारे गुणों का, व्यक्तित्व हमारे गुणों का समन्वित रूप है, यह परिभाषा किसकी है? वुडवर्थ की है, गिलफोर्ड की है, मॉर्गन की है, स्किनर की है। तो आपकी ये परिभाषा दी है गिलफोर्ड महोदय ने, तो आपका बा उत्तर हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है, व्यक्तित्व की धारणा को माना जाता है। जो व्यक्तित्व की धारणा है उसको कैसा माना जाता है? जैविक माना जाता है, मनोवैज्ञानिक माना जाता है, जैविक रासायनिक माना जाता है, मनो शारीरिक माना जाता है। तो उसको माना जाता है मनो शारीरिक माना जाता है। आपका दा सही उत्तर हो जाएगा। व्यक्तित्व का वर्गीकरण सर्वप्रथम किसने किया? जो व्यक्तित्व है उसका वर्गीकरण सर्वप्रथम किसने किया? थॉर्नडाइक ने किया, इन्होंने तो नहीं किया। आलपोर्ट ने किया, नहीं किया। कैटल ने नहीं किया। तो किसने किया? हिप्पोक्रेटिस ने किया। ठीक है, सा आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सेल्डन ने व्यक्तित्व के कितने प्रकार बताए हैं? जो सेल्डन मनोवैज्ञानिक हैं उन्होंने व्यक्तित्व के कितने प्रकार बताए हैं? तो सेल्डन द्वारा बताए गए व्यक्तित्व के प्रकार हैं तीन। ठीक है, आपका आ सही उत्तर हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है, व्यक्तित्व के मनोवैज्ञानिक प्रकार का वर्गीकरण किसने प्रस्तुत किया? जो व्यक्तित्व है, ठीक है, इसके मनोवैज्ञानिक प्रकार का वर्गीकरण किसने प्रस्तुत किया? जुंग ने किया, गैरेट ने किया, टर्मन ने किया, बिने ने किया। तो आप ये किसने प्रस्तुत किया? जुंग ने। आपका सही उत्तर हो जाएगा जुंग। अगला जो क्वेश्चन है, जुंग ने व्यक्तित्व के कितने प्रकार बताए हैं? ठीक है, तो जुंग महोदय हैं उन्होंने व्यक्तित्व के कितने प्रकार बताए हैं? तो जुंग महोदय ने प्रकार बताए हैं आपके दो। आ आपका सही उत्तर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित को दो प्रकार के व्यक्तित्व का वर्णन किसने किया? यानी जो नीचे लिखे हैं दो प्रकार के व्यक्तित्व, यानी कौन से? बहिर्मुखी और अंतर्मुखी, इनका वर्णन किसने किया? ठीक है, आलपोर्ट ने किया, क्रो एवं क्रो ने किया, गिलफोर्ड ने किया, जुंग ने किया। तो आपके जो दो प्रकार के व्यक्तित्व हैं, अंतर्मुखी और बहिर्मुखी, इनका वर्णन जुंग ने किया। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, शरीर रचना के आधार पर व्यक्तित्व का वर्गीकरण किया। शरीर की रचना के आधार पर व्यक्तित्व का वर्गीकरण किसने किया? आलपोर्ट ने किया, क्रेचमर ने किया, जुंग ने किया, फ्रायड ने किया। तो आपका ये क्या है? क्रेचमर। आपका बा सही उत्तर हो जाएगा। क्रेचमर ने व्यक्तित्व के कितने प्रकार बताए? जो क्रेचमर महोदय हैं उन्होंने व्यक्तित्व के कितने प्रकार बताए हैं? तो उन्होंने प्रकार बताए हैं तीन। आपका सही उत्तर हो जाएगा वाह। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, थार्नडाइक ने व्यक्तित्व के कितने प्रकार बताए हैं? जो थार्नडाइक महोदय हैं उन्होंने व्यक्तित्व के कितने प्रकार बताए हैं? तो थार्नडाइक ने व्यक्तित्व के तीन प्रकार बताए हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, स्प्रेंगर ने व्यक्तित्व के कितने प्रकार बताए हैं? स्प्रेंगर ने व्यक्तित्व के कितने प्रकार बताए हैं? ठीक है, तो स्प्रे स्प्रेंगर ने व्यक्तित्व के छह प्रकार बताए हैं। इसका आपका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, अच्छे व्यक्तित्व की विशेषता क्या है? यानी जो अच्छा व्यक्तित्व है उसकी क्या विशेषता है? सामंजस्यता, सामाजिकता, दृढ़ इच्छा शक्ति, उपयुक्त सभी। देखो सामंजस्यता भी बिठानी पड़ती है, सामाजिकता भी लानी पड़ती है, ठीक है, अच्छा व्यक्तित्व बनाने के लिए दृढ़ इच्छा शक्ति का भी होना अनिवार्य है, इसलिए क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी। ठीक है, दा आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, व्यक्तित्व के मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत के प्रतिपादक हैं। जो व्यक्तित्व का मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत दिया है वो किसने दिया है? व्यक्तित्व का मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत दिया है आपके फ्रायड महोदय ने, जिसमें इन्होंने तीन प्रकार के मन का वर्णन किया है, चेतन मन, चेतन मन, दूसरा है अचेतन मन, और तीसरा है अर्धचेतन मन। ठीक है, याद रहेगा ना। अब व्यक्तित्व के मनोविश्लेषण, जहां पे मनोविश्लेषणात्मक मन की बात आ जाए, ठीक है, वहां पर फ्रायड आ जाएंगे। ठीक है, सा आपका सही उत्तर हो जाएगा। व्यक्तित्व मापन की सर्वोत्तम विधि कौन सी है? यानी कि व्यक्तित्व मापन की सबसे उचित सर्वोत्तम विधि कौन, सबसे ज्यादा किस विधि के द्वारा व्यक्तित्व का मापन किया जाता है? साक्षात्कार विधि, प्रक्षेपण विधि, प्रश्नावली विधि, परीक्षण विधि। तो सबसे ज्यादा व्यक्तित्व का मापन किया जाता है प्रक्षेपण विधि के द्वारा, तो वह आपका सही उत्तर हो जाएगा। अब आता है टैट परीक्षण किसका मापन करता है? टी ए टी टैट, ठीक है, टैट परीक्षण जो है किसका मापन करता है? आपको बताना क्या है, टैट परीक्षण किसका मापन करता है? जो टैट परीक्षण है वो आपका व्यक्तित्व का मापन करता है। ठीक है, सा आपका सही उत्तर हो जाएगा। अब जो है रोर्सा स्याही धब्बा परीक्षण, हरमन रोर्सा, ठीक है, कौन है? हरमन रोर्सा स्याही धब्बा परीक्षण मापता है, किसको मापता है? जो हरमन रोर्सा है स्याही धब्बा परीक्षण किसको मापता है? तो यहाँ पे देखो व्यक्तित्व की बात चल रही है, तो रोर्सा स्याही धब्बा परीक्षण है व्यक्तित्व को मापता है। ठीक है, वह आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, व्यक्तित्व की सर्वोत्तम परिभाषा किसने दी है? यानी कि व्यक्तित्व की ऐसी परिभाषा जिसको हर जगह माना गया हो, ठीक है, ठोस परिभाषा जिसको सभी ने स्वीकार किया हो, यह परिभाषा किसने दी है? ठीक है, तो ये परिभाषा दी है आपके आलपोर्ट महोदय ने। ठीक है, सबसे उचित परिभाषा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, सतही सील गुण तथा स्रोत सील गुण किसने बताए हैं? सतही सील गुण तथा स्रोत सील गुण किसने बताए हैं? कैटल ने बताए हैं, आलपोर्ट ने बताए हैं, लेविन ने बताए हैं, मरे ने बताए हैं। तो वो आपके बताए हैं कैटल ने। ठीक है, क्या बताया है? सतही सील गुण तथा स्रोत सील गुण। ठीक है, अगला पोर्शन है अभिप्रेरणा। अभिप्रेरणा के बारे में हम जानेंगे, ठीक है। तो अभिप्रेरणा है क्या? मोटिवेशन। शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के किस शब्द से हुई है? जो मोटिवेशन शब्द है इसकी उत्पत्ति लैटिन भाषा से हुई है, ये तो निश्चित है क्योंकि ये इसमें दे रखा है, लेकिन लैटिन भाषा के किस शब्द से हुई है ये आपको बताना है, ठीक है। तो मोटिवेशन शब्द की उत्पत्ति है मोटम शब्द से, ठीक है। आपका ये हो जाएगा आ सही उत्तर, मोटम, ठीक है। अगला क्वेश्चन, प्रेरक कोई एक विशेष आंतरिक कारक या दशा है। क्या प्रेरक जो है एक विशेष आंतरिक कारक या दशा है किसमें, जिसमें किसी क्रिया को आरंभ करने और बनाए रखने की प्रवृत्ति होती है। जिसमें क्या है, किसी क्रिया को आरंभ करने या बनाए रखने की प्रवृत्ति होती है। यह परिभाषा किसने दी है? ठीक है, तो यह परिभाषा दी है आपके गिलफोर्ड महोदय ने। बा आपका सही उत्तर हो जाएगा। अब पूछ रहा है आपसे अभिप्रेरणा किस प्रकार की क्रिया है। जो अभिप्रेरणा है वो किस प्रकार की क्रिया है? तो जो अभिप्रेरणा है वो मनोशारीरिक क्रिया है, ठीक है। आपका आ सही उत्तर हो जाएगा। अभिप्रेरणा का प्रथम स्रोत क्या है? जो अभिप्रेरणा है उसका प्रथम स्रोत क्या है? यानी अभिप्रेरणा हमें सबसे पहले कहां से प्राप्त होती है, ठीक है, उसका स्रोत क्या है? तो लक्ष्य, पुरस्कार, चालक। लक्ष्य भी हमें बाद में प्राप्त होता है, ठीक है, लक्ष्य हमें पहले बनाना पड़ता है, निर्धारित करना पड़ता है, ठीक है। पुरस्कार हम कोई अच्छा काम करते तो प्राप्त होता है, ठीक है। इसमें क्या हो जाएगा आपका, इसमें आवश्यकता हो जाएगा, ठीक है। जब हमको आवश्यकता होगी तभी तो अभिप्रेरणा उत्पन्न होगी, ठीक है। तो इसका जो प्रथम स्रोत होगा वो आपका आवश्यकता हो जाएगा, सा आपका सही उत्तर हो जाएगा। अब आपसे पूछ रहा है अभिप्रेरणा कितने प्रकार की होती है? जो अभिप्रेरणा होती है वो कितने प्रकार की होती है? अभिप्रेरणा होती है दो प्रकार की, ठीक है, आपका सही उत्तर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, जन्मजात प्रेरक को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? जो जन्मजात प्रेरक होता है उसको क्या कहा जाता है? शारीरिक प्रेरक, प्राथमिक प्रेरक, जैविकीय प्रेरक, उपयुक्त सभी। तो आपका शारीरिक प्रेरक भी कहलाएगा, प्राथमिक प्रेरक भी कहलाएगा, जैविकीय प्रेरक भी कहलाएगा। तो आपका क्या हो जाएगा? ये तीनों ही सही हैं, तो आपका उत्तर हो जाएगा द उपरोक्त सभी। ठीक है, अगला जो क्वेश्चन है, भूख और प्यास कैसे प्रेरक हैं? जो हमें भूख लगती है, प्यास लगती है, ये जो है कैसे प्रेरक हैं? ठीक है, व्यक्तिगत, सामाजिक, जन्मजात, अर्जित। किसी के द्वारा अर्जित नहीं है, ठीक है, सामाजिक नहीं है, भूख प्यास क्या सामाजिक है? व्यक्तिगत नहीं है, वो ये जो भूख प्यास है ये जन्मजात है। ठीक है, यानी कि छोटा बच्चा भी होगा उसे भी अगर भूख लगेगी तो वो कई प्रकार की क्रियाएं करेगा अपनी भूख को मिटाने के लिए, हाथ चलाएगा, रोएगा। ठीक है, तो भूख प्यास जन्मजात प्रेरक है। आपका सही उत्तर हो जाएगा। आदत, रुचि आदि कैसे प्रेरक है? यानी रुचि और आदत कैसे प्रेरक हैं? ठीक है, हमारी आदत है, हमारी रुचि है, कैसे प्रेरक है? जन्मजात, अर्जित, सामाजिक, कृत्रिम। तो देखो आदत और रुचि है ये जन्मजात तो नहीं है, ठीक है, ये होगी अर्जित, क्योंकि हमारे अंदर जो रुचि उत्पन्न होती है वो किसी को देखकर, ठीक है, और जो हमारे आदत, हमारे अंदर आदत, हमारी जो आदत बन जाती है वो किसी को देख के बन जाती है। तो, तो किसी की, तो इसमें क्या हो जाएगा, बा आपका सही उत्तर हो जाएगा। यानी किसी की गलतियों को, किसी की अच्छाइयों को ग्रहण करना, ठीक है, उसकी आदतों को ग्रहण करना क्या है, अर्जित प्रेरक है, हम उससे अर्जित कर रहे हैं। ठीक है, बा आपका सही उत्तर हो जाएगा। दंड और पुरस्कार है, दंड और पुरस्कार क्या है? मनोवैज्ञानिक प्रेरक, स्वाभाविक प्रेरक, कृत्रिम प्रेरक, सामाजिक प्रेरक। तो दंड और पुरस्कार है आपका कृत्रिम प्रेरक, सा आपका सही उत्तर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, प्रेरक एक शक्ति है। जो प्रेरक है वो एक शक्ति है, कैसी शक्ति है आपको बताना है। मानसिक शक्ति, दैहिक शक्ति, मनोवैज्ञानिक शक्ति, आंतरिक शक्ति। प्रेरक जो है आंतरिक शक्ति है, ठीक है, दा आपका सही आंसर हो जाएगा। कौन सा अभिप्रेरक जैविकी या प्राथमिक नहीं है? कौन सा अभिप्रेरक जैविकीय या प्राथमिक नहीं है? उपलब्धि, भूख, प्यास, यौन। देखो भूख भी एक जैविक क्रिया है, ठीक है, प्यास भी जैविक है, यौन भी जैविक है, लेकिन जो उपलब्धि मिलती है वो जैविक नहीं है, वो हमें हमारे कार्यों से मिलती है, ठीक है, निष्कर्षों से मिलती है। अगला जो पोर्शन है हम देखने वाले हैं संवेग। संवेग के बारे में जो भी बहुविकल्पी प्रश्न है उन पर हम देखने वाले हैं। आपका जो संवेग से रिलेटेड पहला क्वेश्चन है वो है आपका संवेग का हाइपोथैलेमस सिद्धांत कौन सा है? संवेग का हाइपोथैलेमस सिद्धांत कौन सा है? तो ये आपका हो जाएगा कैनन बार्ड सिद्धांत। संवेग का हाइपोथैलेमस सिद्धांत कौन सा हो जाएगा? कैनन बार्ड सिद्धांत। रट लेना ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में आएगा जरूर। संवेग का परिधीय सिद्धांत कौन सा है? यानी संवेग का परिधीय सिद्धांत कौन सा है? जो संवेग का परिधीय सिद्धांत है वो जेम्स लांजे सिद्धांत है। जेम्स लांजे सिद्धांत जेम्स लांजे ने ही दिया था, इसलिए इसका सिद्धांत का नाम जेम्स लांजे सिद्धांत है। वह आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संवेग की उत्पत्ति में सबसे स्पष्ट भूमिका किसकी है? यानी हमारे अंदर जो संवेग उत्पन्न होते हैं, ठीक है, संवेग उत्पन्न होते हैं वो उत्पन्न होने में सबसे ज्यादा भूमिका कौन निभाता है? ठीक है, reticular formation, hypothalamus, thalamus, galvanic तत्व अनुक्रिया। ठीक है, आपका क्या हो जाएगा? सा, हाइपोथैलेमस, सा आपका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस सिद्धांत में संवेगात्मक अनुभूति का उत्पन्न होना संवेगात्मक व्यवहार पर निर्भर करता है? यानी क्या पूछ रहा है? संवेगात्मक अनुभूति का उत्पन्न होना, संवेगात्मक अनुभूति का उत्पन्न होना संवेगात्मक व्यवहार पर निर्भर करता है। यह बात किसने बोली है? तो यह बात बोली है आपके जेम्स लांजे सिद्धांत के द्वारा बोली गई है, जो कि जेम्स लांजे ने दिया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखने वाले हैं हम, संवेग की संवेग की अवस्था में कौन सा भाग सक्रिय होता है? संवेग होता है ना, इसकी अवस्था में कौन सा भाग सक्रिय होता है? ठीक है, क्रियाशील होता है। हाइपोथैलेमस, थैलेमस, लघु मस्तिष्क, सुषुम्ना। आपका हो जाएगा हाइपोथैलेमस। संवेग की अवस्था में सक्रिय भाग कौन सा है? हाइपोथैलेमस। स्कैक्टर सिंगर द्वारा संवेग के किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया? जो स्कैक्टर सिंगर नामक वैज्ञानिक थे, ठीक है, इनके द्वारा संवेग के किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया? इनके द्वारा संवेग के संज्ञानात्मक सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया। वह आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संवेगात्मक अवस्था में मस्तिष्क में कौन सी तरंगें उत्पन्न होती हैं? संवेगात्मक अवस्था में मस्तिष्क में कौन सी तरंगें उत्पन्न होती हैं? अल्फा तरंगें, बीटा तरंगें, गामा तरंगें, डेल्टा तरंगें। तो जो संवेगात्मक अवस्था है उसमें मस्तिष्क में बीटा तरंगें उत्पन्न होती हैं। ठीक है, वह आपका राइट आंसर हो जाएगा।
इमोशन शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के किस शब्द से हुई है? इमोशन, ठीक है, इमोशन शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के किस शब्द से हुई है? इमोवे, ओमोवेयर, एमोवेयर, एमोरेर, एमोवेयर, ठीक है, तो ये आपकी उत्पत्ति हुई है एमोवेयर, ठीक है, बा आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संवेग व्यक्ति की उत्तेजित दशा है, यह कथन किसका है? जो संवेग है व्यक्ति की उत्तेजित दशा है, ये बात किसने बोली है? Crow and Crow, James Drever, Woodworth, Kimball Young, ठीक है, तो ये बात आपके बोली है वुडवर्थ महोदय ने, ठीक है, ये कथन है वुडवर्थ का, इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा। किसने कहा है कि संवेग एक उपद्रव की अवस्था है? ये बात किसने बोली है कि संवेग जो है एक उपद्रव की अवस्था है? तो ये बात बोली है आपके पीटी यंग, द आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संवेग में परिवर्तन होते हैं, जो संवेग है उसमें परिवर्तन होते हैं, कौन से परिवर्तन होते हैं? बाह्य होते हैं, आंतरिक होते हैं, उपयुक्त आ तथा बा दोनों, यानी आंतरिक और बाह्य दोनों होते हैं, उपयुक्त में से कोई सा नहीं होता। तो संवेग में परिवर्तन कौन से होते हैं? बाह्य भी होते हैं, आंतरिक भी होते हैं। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा सा, उपयुक्त आ तथा बा दोनों, ठीक है। संवेग में बाह्य भी परिवर्तन होते हैं और आंतरिक भी परिवर्तन होते हैं, ठीक है। जेम्स लांजे सिद्धांत के अनुसार पहले क्या अनुभव होता है? तो जेम्स लांजे का सिद्धांत है, इनके अनुसार पहले क्या अनुभव होता है? संवेग व्यवहार, संवेगात्मक व्यवहार, संवेगात्मक विकास, संवेगात्मक अनुभव, संवेगात्मक ज्ञान। तो किसका अनुभव होता है? संवेगात्मक व्यवहार का अनुभव होता है, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, और आपके जो MCQ हैं मैंने सारे करा दिए हैं, आपके लिए इतना ही पढ़ना है और इसमें से आप, इसमें से ही आपके पेपर में आने वाला है, ठीक है। इससे पहले की वीडियो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, आपको सारे के सारे करना है।
ठीक है। और जो सिद्धांत से रिलेटेड जो भी बहुविकल्पीय हैं वो आपको रट लेना है बिल्कुल, इससे बाहर कहीं नहीं आने वाला, ठीक है। आपको हमारी पहले की जो वीडियो देखनी है तो आप हमारे प्ले यूट्यूब हैकर चैनल में जाइए, ठीक है, paper hacker यूट्यूब चैनल में जाइए, उसमें आप सर्च कीजिए, प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएंगी सारी की सारी, और आपको तैयार कर लेना है। तो धन्यवाद दोस्तों।